नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल में। आज का जो टॉपिक रहेगा दोस्तों हमारा Varnamala से रहेगा। Varnamala में भी हम दो भागों में बांटते हैं Varnamala को, एक तो स्वर में बांटते हैं और दूसरा व्यंजन में बांटते हैं। तो आज हम पढ़ लेंगे स्वर को, की वीडियो में हम व्यंजन को डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज के वीडियो को। आप वीडियो को लास्ट तक देखिए दोस्तों, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, आपको रटने की ज़रूरत रत्ती भर भी नहीं पड़ेगी, आपको रटने की ज़रूरत रत्ती भर भी नहीं पड़ेगी। बस आप वीडियो देखिए, दस से पंद्रह मिनट का वीडियो रहेगा, बहुत ही आसानी से इसको क्लियर कर लेंगे। चलिए पहले समझते हैं दोस्तों वर्ण किसे कहते हैं। तो वर्ण की परिभाषा बहुत आसान है याद करना। भाषा की सबसे छोटी इकाई जो होती है ना, भाषा की सबसे छोटी इकाई जो होती है उसको हम क्या कहते हैं, वर्ण कहते हैं। आप इसको समझते होंगे ध्वनि के नाम से भी, कि भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या होती है, ध्वनि होती है। तो उसी ध्वनि को हम वर्ण में कन्वर्ट करते हैं ना। ध्वनि को किसी ना किसी में तो बांधेंगे, तो उसको किस में बांधते हैं, वर्ण में बांध देते हैं। ये क्लियर हो गया। चलिए स्वर को समझते हैं कि स्वर कितने प्रकार के होते हैं और कितनी तरह से इनका विभाजन किया जाता है। तो स्वरों का विभाजन हम दोस्तों पांच तरीके से करते हैं। कितने तरीके से करते हैं? पांच तरीके से करते हैं। चलिए पहले लिखते हैं कि स्वर कितने होते हैं, फिर एक एक करके इनको समझना शुरू करेंगे। वीडियो को ध्यान से देखिए दोस्तों, आज आपको रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, चाहे आप इसे ट्रिक कहिए कुछ भी कहिए, बहुत ध्यान से याद हो जाएगा आपको ये। चलिए लिखना शुरू करते हैं भाई स्वरों को। छोटा आ, बड़ा आ, छोटी ई, बड़ी ई, छोटा उ, बड़ा उ, रिर, है ना, ए, ऐ, ओ, औ, है ना। चलिए और आगे ले लेते हैं, अंग है, आहा, है ना, इनको ब्रैकेट में बंद कर देते हैं। तो टोटल देखें हम इनको दोस्तों तो ये ग्यारह हैं और यहाँ तक देखें तो तेरह हैं, है ना। अब परीक्षा में किस तरह से पूछा जाता है, देखिए मूल स्वरों की संख्या अगर हम देखें, मूल स्वर कितने हैं हमारे पास, तो वो तेरह हैं, है ना। और उच्चारण के हिसाब से देखें, किसके हिसाब से देखें, उच्चारण के हिसाब से, तो कितने, ग्यारह हैं। आपको कितना याद रखना है, तो आपको ग्यारह वाला याद रखना है। देख लेना परीक्षा में किस तरह से पूछा जा रहा है। मूल स्वर पूछ रहा है तो तेरह और उच्चारण के हिसाब से पूछ रहा है तो ग्यारह लगाने, क्योंकि वो दोनों ही विकल्पों को देता है। आपको इन दोनों पे ध्यान देना होगा। यहाँ पर किताबें बहुत लड़ती हैं इस बात पे कि तेरह होते हैं स्वर या फिर ग्यारह होते हैं, लेकिन इनको स्वरों की श्रेणी में वास्तव में दोस्तों नहीं रखा गया है ना। इनको हम कहाँ पढ़ेंगे, आगे व्यंजन में पढ़ेंगे, तब अच्छे से समझाएंगे कि कहाँ से आए हैं और इनका नाम क्या होता है। <clears throat> चलिए आज हम समझते हैं दोस्तों स्वरों के लिए। स्वरों की संख्या कितनी हो गई हमारे पास, ग्यारह, है ना। उनको बाहर करिए, उनको मिटाई देते हैं फिलहाल, उनकी ज़रूरत अभी नहीं है।
चलिए अब इनकी मात्राओं को देखते हैं कि इनकी मात्राएं कितनी होती है। देखिए मात्राएं स्वरों की ही होती हैं, व्यंजनों की तो कोई अपनी मात्रा होती नहीं है ना, व्यंजन भी स्वरों से ही मात्रा लेते हैं तभी अपनी मात्राओं को लगाते हैं, व्यंजन की कोई मात्रा नहीं होती है। तो चलिए इनकी मात्राओं को देखते हैं। किसी शब्द में लगाते हैं इसे, यानी किसी वर्ण में लगा के देखते हैं, का वर्ण में लगाते हैं इसे, है ना, का में लगाना शुरू करते हैं। तो आ की तो अपनी कोई मात्रा होती नहीं है ना, छोटे आ की कोई मात्रा नहीं होती है, बड़े आ पे लगाते हैं, का पे लगाते हैं, बड़े आ की मात्रा तो ये होती है, तो बड़े आ की ये मात्रा होगी। ई की मात्रा देखो इस तरह से लगाते हैं तो छोटी ई की ये हो गई। चलिए बड़ी ई की देखते हैं तो बड़ी ई पे इस तरह की मात्रा लगाते हैं। ऊ की देखते हैं, है ना, छोटे ऊ की तो ये होती है, इसे हम ऐसे लिख देंगे। बड़े ऊ की देखिए तो ये होती है, इसे हम ये लिखेंगे। ऋणी की मात्रा देखिए कैसी होती है ना, ये होती है तो इसे ऐसे लिखेंगे। एक ही यहाँ कन्फ्यूजन आएगा आपको, यहाँ पे कन्फ्यूजन आएगा, इसको समझिए। देखिए ये छोटी मात्रा, ये बड़ी मात्रा, अब इस पर तो कोई मात्रा लगी हुई है नहीं, इस पर तो कोई मात्रा लगी हुई है नहीं, तो यहाँ से समझिए। देखिए संधि में बहुत परेशान करता है, इसलिए यहाँ पे इसको समझ लीजिए ध्यान से। पहले क्या होता था, इस पर एक मात्रा थी और इस पर दो मात्राएं थी, लेकिन बाद में विद्वानों ने डिस्कशन करके इसको ख़त्म कर दिया, बोले इस पर कोई मात्रा नहीं होगी और इस पर एक मात्रा होगी। यानी कि कहने का मतलब ये हुआ जिस पे मात्रा नहीं है वो एक मात्रा वाला हो गया और जिस पे एक मात्रा है वो दो मात्रा वाला हो गया। जब वृद्धि संधि पढ़ते हैं तो बहुत परेशान करता है बच्चे से, अब निकलवा लेता है वो, तो बच्चे ये निकाल देता है, ये है ना एक मात्रा वाला, तो उसने अब एक मात्रा वाले को नहीं निकाला, अगर ये निकाल दिया तो दो मात्रा वाले को निकाल दिया, तो संधि बहुत गलत होती है। ध्यान रखिएगा ये छोटा है और ये बड़ा है, सॉरी ये दोनों ही बड़े हैं, छोटा कोई नहीं है इनमें, ये दोनों ही बड़े हैं। जब आगे पढ़ेंगे तो पता चलेगा आपको। तो इसकी क्या मात्रा हो जाएगी, ये मात्रा हो जाएगी। इसकी क्या मात्रा हो जाएगी, तो इसकी मात्रा दोस्तों ये वाली हो जाएगी। इसकी मात्रा की बात करें तो ये वाली हो जाएगी और इसकी मात्रा की बात करें तो ये वाली हो जाएगी। क्लियर हो गया। चलिए देखिए मात्राएं कितनी होती है। छोटे आ की तो अपनी कोई मात्रा थी नहीं, है ना, छोटे आ की अपनी कोई मात्रा नहीं थी, तो टोटल मात्राएं कितनी हैं, दस हैं। तो स्वरों की संख्या कितनी होती है, ग्यारह, और स्वरों की मात्राएं कितनी होती हैं, दस। क्लियर हो गया। ये दोनों बातें आपको अच्छे से क्लियर हो गई होंगी कि स्वर कितने होते हैं, ग्यारह, और स्वर की मात्राएं कितनी होती हैं, दस। अब समझते हैं दोस्तों इनका विभाजन। हम टोटल इन्हें कितने तरीके से बांटेंगे, पांच तरीके से बांटेंगे। चलिए नंबर नंबर से बांटना शुरू करते हैं। आप वीडियो को देखते रहिए, चाहे तो नोट डाउन भी कर सकते हैं। पहला विभाजन हम करेंगे मात्राओं के आधार पे। किस पे करेंगे, मात्राओं के आधार पे। मात्राओं के आधार पर।
अब देखिए मात्राएं कितनी होती हैं हमारे पास, दो तरह की मात्रा पढ़ रहे थे अभी हम इसमें, एक छोटी मात्रा और एक बड़ी मात्रा। तो यहाँ से हम कह देंगे छोटी मात्रा और यहाँ से हम कह देंगे बड़ी मात्रा, ये कह देंगे, है ना। अब इस छोटी मात्रा को दोस्तों लघु भी लिखा हुआ मिलता है कहीं ना कहीं, है ना, और इसको लिखा हुआ गुरु भी दे, कह देते हैं, है ना। जो बड़ी मात्रा होती है उसको हम गुरु कह देते हैं और छोटी होती है उसको लघु कह देते हैं, है ना। इसको ह्रस्व के नाम से भी जानते हैं और इसको दीर्घ के नाम से भी जानते हैं। तो जैसे आपको लिखा हुआ मिल जाए, कन्फ्यूजन नहीं आना चाहिए आपके दिमाग में, लघु आ जाए, ह्रस्व आ जाए, छोटा आ जाए, बड़ा आ जाए, गुरु आ जाए, फिर दीर्घ आ जाए। क्लियर हो गया। अब छोटी मात्रा के आधार पे देखिए, बड़ा आ से छोटा, छोटा आ, ई से छोटी ई, ऊ से छोटा ऊ। अच्छा, ऋ किस में आएगा, छोटे में आएगा या बड़े में आएगा? तो ये छोटे में आएगा। बड़ी वाली ऋ जो होती है वो ये होती है जो कि संस्कृत में प्रचलित है, हमारे यहाँ नहीं चलती है, ये हमारी हिंदी में नहीं है, तो ये भी छोटा ही है। तो कितने हो गए ये, आ, ई, उ और ऋ, कितने हो गए टोटल? चार। बाकी जो सात बचे दोस्तों वो बड़े होते हैं। देखिए ये बड़ा होता है, छोटा नहीं है ये, है ना, कहीं आप इसे छोटे में लगा दें, ये दोनों ही बड़े हैं। तो चार होते हैं दोस्तों छोटी मात्रा वाले और सात होते हैं बड़ी मात्रा वाले। कोई दिमाग पे जोर देने की ज़रूरत नहीं, आराम से याद हो गया। इससे छोटा ही है, इससे छोटा ही है, इससे छोटा ही है और ये भी छोटा ही है। क्लियर। चलिए अगला विभाजन समझते हैं इनका। अगला विभाजन समझेंगे दोस्तों इनका ओष्ठ की आकृति के आधार पे। किससे समझेंगे? ओष्ठ की आकृति के आधार पे। दूसरा टाइप देखते हैं दोस्तों इसका, ओष्ठ की आकृति के आधार पे, टाइप नंबर दो, ओष्ठ की आकृति के आधार पे। ठीक है, अब ओष्ठ की आकृति के आधार पे दो तरीके से बांटेंगे। नंबर एक बांटेंगे दोस्तों वृत्ताकार, वृत्ताकार, और नंबर दो बांटेंगे, नंबर एक बांट लिए वृत्ताकार, नंबर दो अवृत्ताकार, है ना। वृत्ताकार से आप समझ रहे होंगे, वृत्त का मतलब गोल से है, वृत्त का मतलब गोल से है। तो वृत्ताकार का मतलब है जिन स्वरों को बोलते टाइम हमारा मुंह गोल हो जाए, उ उ, है ना, ओ ओ गोल हो रहा, यानी कि होठ क्या हो जाए हमारे, गोल हो जाए। ओष्ठ की आकृति के आधार पर बांट रहे हैं तो ओष्ठ की ही बात करेंगे। तो दो स्वर है हमारे पास ऐसे, क्या है, ओ ओ और उ उ, है ना। इन दोनों को देखिए, उ उ बोल के देख लीजिए आप, है ना, बोल के देखेंगे तो आपको खुद से पता चल जाएगा कि होठ हमारे गोल हो रहे हैं या फिर नहीं।
तो ये चार जो होते हैं दोस्तों ये वृत्ताकार होते हैं और बाकी जो सात बचे उनको आप यहाँ लिख दो, ये आवृत्ताकार होते हैं, ठीक है। यानी वृत्ताकार का मतलब आपने सीधा समझ लिया कि जिनको बोलते टाइम हमारे होठों की जो आकृति है वो गोल हो जानी चाहिए, है ना। उ उ ओ ओ, तो हो रहा है ना, हो रहा है। आप बोल के देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। तो दूसरा विभाजन भी हमारा क्लियर हो गया, बिल्कुल भी रटने की जरूरत नहीं, बड़ी आसानी से आप क्लियर करा देंगे आपको, ठीक है ना। चलिए अगला विभाजन समझते हैं इसका। तीसरा विभाजन देखते हैं दोस्तों इनका जीवा के आधार पे। किस पे बांटेंगे? जीवा के आधार पे, जीवा के आधार पर। अब देखिए इनको बोलने से पता नहीं चलेगा कि इनको किस तरीके से बांटे हम, है ना, तो बोलने से पता इनका नहीं चलेगा। चलिए भाई जीभ को निकालते हैं पहले। जीभ को बाहर निकाला हमने और ये हो गई हमारी जीभ, इस तरह से होती है ना। इसके तीन टुकड़े कर दो, इस तरह से कर दिया। ये वाला जो भाग है दोस्तों ये अग्रभाग है, है ना, जीभ का जो आगे का हिस्सा है। ये जो है मध्य का हिस्सा है और ये पीछे का हिस्सा है जिसे हम पश्च कह देते हैं। क्लियर हो गया। जीभ बना लो, जीभ के तीन भाग बना लो, क्लियर। अब देखिए ये है अग्र, क्या है? अग्र। इसे आप अग्र ना कह के अग्रीय कह दें, अग्र ना कह के अग्रीय कह दें तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना। अग्रीय, अग्र ये, ई ए, ई ई ए और ए, इसका तो ये मतलब हुआ भाई अग्रीय, है ना। तो ई और ए अग्रीय, क्लियर हो गया। मध्य से हम बोलते हैं भाई आ को, मध्य से हम किसको बोलते हैं? आ को बोलते हैं। बाकी जो छह बचे दोस्तों उनको यहाँ पे लिख दो, क्लियर हो गया बहुत आसानी से। एक ही हो गया, चार ये हो गए, पांच, टोटल तो ग्यारह होते ही हैं। तो छः जो बचे अब वो यहाँ लिख दो पीछे वाले भाग से। तो जीभ के आधार पे भी हमने बहुत आसानी से बांट दिया, रटने की जरूरत पड़ी बिल्कुल भी नहीं पड़ी, क्लियर हो गया। ये हमारा विभाजन था थर्ड वाला। चौथा विभाजन देखते हैं दोस्तों इसका, ठीक है। चौथा विभाजन देखते हैं दोस्तों इनका मुंह के खुलने के आधार पे, मुंह के खुलने के आधार पर, है ना। तो हमारा मुंह किस किस तरीके से खुलता है, देखिए इन्हें हम बांटेंगे चार तरीके से। अब बांटेंगे चार तरीके, इसको ध्यान से पढ़िए, थोड़ा सा समझ लीजिए इसको, है ना। तो नंबर एक जो होता है हमारा संवृत होता है, है ना। अगला होता है अर्धसंवृत, अगला होता है अर्धसंवृत। अगला होता है दोस्तों विवृत, अगला होता है विवृत। और चौथे नंबर पे होता है दोस्तों हमारा अर्धविवृत। क्या होता है? अर्धविवृत। सबसे पहले समझते हैं दोस्तों संवृत के लिए। देखिए संवृत का मतलब होता है मुंह बिल्कुल बंद होना चाहिए आपका। कैसा होना चाहिए? बंद होना चाहिए और आप उन स्वरों को बोल सकें। तो ऐसे कौन से स्वर हैं कि हमारा मुंह बिल्कुल बंद है और हम उन स्वरों को बोल दें, तो कौन से हैं वो? ई ई उ ऊ। बोल के देखो आप, ई ई उ ऊ, है ना। इनको बोलेंगे तो आपको पता चल जाएगा दोस्तों।
कि ये ही स्वर होते हैं हमारे पास जो हम बिना मुंह खोले बोल सकते हैं, ई ई उ ऊ। अच्छा, अर्ध संवृत का मतलब क्या हो गया, यानी कि आधा मुंह बंद हो और आधा खुला हो, यानी कि आधा खुला, ठीक है। तो इसको छोड़िए, विवृत पे आइए पहले। विवृत का मतलब होता है मुंह पूरा खुला हो, आ, है ना, तो आ का मतलब तो भैया आ ही होता है, लो क्लियर हो गया। अच्छा, अर्ध संवृत में, तो अर्ध संवृत में आते हैं दोस्तों हमारे ए और ओ, अर्ध संवृत में आते हैं हमारे ए और ओ, क्लियर हो गया। ये दोनों याद कर लीजिए। विवृत का मतलब मुंह पूरा खुला हुआ होना चाहिए, यानी कि आ, और जब ऐसा शब्द हमें बोलना हो, यानी कि ऐसे स्वर बोलने हो जिसपे कि हमें मुंह बंद रखना है, तो ई ई और उ ऊ को बोल सकते हैं। बाकी इसमें ए और ओ को डालते हैं, बाकी जो बचे दोस्तों उनको आप यहाँ लिख दीजिए नीचे वाले में। तो ये भी बहुत आसानी से हमें क्लियर हो गया। चलिए अगला जो हमारा पांचवा विभाजन है उसको हम देखते हैं और अगला बांटते हैं दोस्तों इन्हें पांचवें नंबर पे स्वर तंत्र के आधार पे, स्वर तंत्र के आधार पर, है ना। तो स्वर तंत्र हमारे कितने होते हैं, पांच होते हैं। कितने होते हैं टोटल, पांच होते हैं। समझिए कैसे, देखिए यहां से चलना शुरू करते हैं। कहां से चलना शुरू करते हैं, यहां से। ये क्या है हमारा कंठ है, क्या है, कंठ है। इससे थोड़ा सा और ऊपर आएंगे तो तालु आ जाएंगे। जब आप मुंह खोलते हैं तो एक वो बीच में जो लटका रहता है, है ना, देखते होंगे, उसे हम क्या कहते हैं, काकल्य कहते हैं। काकल्य सो व्यंजन भी होते हैं ना, तो बताएंगे कि काकल्य व्यंजन क्या होते हैं। तो कंठ से चलना शुरू करेंगे, कंठ से थोड़ा ऊपर आएंगे तालु, तालु से थोड़ा सा और ऊपर आएंगे दांतों के पीछे का जो भाग है उसको हम क्या कहते हैं, मसूड़ा कहते हैं। लेकिन मसूड़ा ना कह के हम उसको मूर्धन्य समझें। क्या कहेंगे उसे, मूर्धन्य कहेंगे, है ना। मूर्धा से थोड़े से और आगे आएंगे तो दांतों पे आ जाएंगे, और दांतों से थोड़े से आगे और आएंगे तो होठों पे आ जाएंगे, नहीं कि ओष्ठ पे आ जाएंगे। तो चलिए बांट लेते हैं। सबसे पहले कंठ आता है हमारा, है ना। दूसरे नंबर पे क्या आता है, फिर तालु आता है। तीसरे नंबर पे क्या आ जाता है अभी हमारा, मूर्धा आ जाती है ना, इससे फिर मूर्धन्य भी कह लेते हैं। तो अगला आ जाता है दोस्तों हमारा दंत, और उसके आगे हम जाते हैं तो क्या आ जाता है, हमारे होठ आ जाते हैं, यानी कि ओष्ठ के आधार पे। तो कुल प्रकार से बांटेंगे दोस्तों हम इन्हें पांच प्रकार से। समझिए, बहुत आसान है। स्वरों को देखिए आप, ये स्वर लिखे हुए हैं हमारे पास। ये शुरू के जो हैं वो शुरू वाले में ही लिख दो, शुरू वाले में ही लिख दो। बाद के जो दो हैं तो जी दूसरे नंबर पे लिख दो, ई और ई। यहाँ तक क्लियर हो गया, यहाँ तक क्लियर हो गया। देखिए कंठ, तालु, मूर्धा, दंत, ओष्ठ, कंठ, तालु, मूर्धा, दंत, ओष्ठ, बहुत आसानी से याद हो जाएगा। क्लियर हो गया। चलिए मूर्धा में देखते हैं दोस्तों। देखिए मूर्धन्य से सिर्फ एक ही बोली जाती है, वो है रिरी। यहाँ तक क्लियर हो गया। दांत से दोस्तों कोई भी स्वर नहीं बोला जाता है, दांत से कोई भी स्वर नहीं बोला जाता है। तो रिरी का भी काम हो गया हमारा और इनका भी काम हो गया। देखिए ओष्ठ के आधार पे समझिए कि कौन कौन से बोले जाते हैं। तो हमने अभी थोड़ी देर पहले ही बताया था, ओष्ठ जिसमें गोल हो जाए, वृत्ताकार किसमें हो रहे थे हमारे, दो शब्द थे ऐसे, उ उ और ओ ओ, है ना। कुल मिला के वो चार थे, उ उ और ओ औ, है ना।
सब क्लियर हो गए हमारे, ये दोनों बचे तो इन दोनों को लिख देते हैं यहाँ पर। क्लियर हो गया दोस्तों, ये हमारा स्वर तंत्र के आधार पर कोई भी रटने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी प्रेशर लेने की ज़रूरत नहीं, बड़े ही आसानी से दोस्तों ये क्लियर हो गया हम लोग। थोड़ा सा दोस्तों इसमें एक और समझ लीजिए, कंठ प्लस तालु से मिलकर जो बोले जाते हैं वो ये दोनों बोले जाते हैं, ए और ओ। कंठ प्लस ओष्ठ से मिलकर जो बोले जाते हैं वो बोले जाते हैं ओ और औ। ध्यान रखना, ये खूब पूछा जाता है, ठीक है। इन्हें हम क्या कहते हैं, कंठ तालव्य कहते हैं और इसे कंठोष्ठ कहते हैं। कंठ प्लस तालु से मिलकर जो बोले जाते हैं वो ए ए बोले जाते हैं, जिन्हें हम कंठ तालव्य बोलते हैं। कंठ प्लस ओष्ठ से मिलकर जो बोले जाते हैं ओ और ओ बोले जाते हैं, जिन्हें हम कंठोष्ठ कहते हैं। बस दोस्तों स्वर हमारा इतना ही था, बड़ी आसानी से हम लोगों ने कवर किया इसको, बहुत ही शॉर्ट तरीके, इससे ज़्यादा शॉर्ट तरीका दोस्तों इसका कोई भी नहीं हो सकता। बस आपको ये स्वर तो याद रखने ही पड़ेंगे, ये तो आप याद कर लीजिए, क्योंकि हिंदी हमारी मातृभाषा है, तो हमें अपनी कम से कम अपनी हिंदी का तो इतना ज्ञान तो होना ही चाहिए कि हमें अपने Varnamala पूरी याद होनी चाहिए। अगर दोस्तों आपको ये याद है तो यकीन मानिए कि पांचों तरह के विभाजन में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आई होगी। आशा करते हैं दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। कल हम इसका जो वीडियो अपलोड करेंगे वो व्यंजन वाला अपलोड करेंगे, इसमें नहीं डालेंगे उसको क्योंकि बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन फिर आप लोगों को हो जाएगा। ध्यान से दोस्तों चाहें तो इसके नोट्स बना सकते हैं, चाहें आप हमारे नोट्स भी खरीद सकते हैं। हमने नोट्स के लिए आपको नंबर पहले से ही प्रोवाइड करा रखा है, या फिर आप उस नंबर पे कॉल कर लीजिए या फिर इस नंबर पे कॉल करके आप नोट्स को ले सकते हैं, हिंदी के कंप्लीट नोट्स। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।